अस्सलाम वालेकुम dear students, ultraviolet and visible spectroscopy की प्लेलिस्ट हम लोगों ने स्टार्ट की हुई है। ये उस प्लेलिस्ट की सेकंड वीडियो है। इस वीडियो के कंटेंट्स देख लेते हैं। इस पार्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं Lambert Beer Law का इंट्रोडक्शन, उसकी मैथमेटिकल Statement, उसके Applications और लास्ट पे उसकी डिटेल Limitations के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, इस पूरी प्लेलिस्ट के अगर हम कंटेंट्स देखें, जो इस पूरी प्लेलिस्ट में हम चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं, इसकी फर्स्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने UV-Visible Spectroscopy को डिटेल में डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको जाके लाजमी देख लीजिए। और आज की वीडियो में हम लोग Lambert Beer Law पढ़ेंगे और उससे नेक्स्ट तमाम वीडियोस में ये बाकी के सारे टॉपिक्स हम लोग कवर करेंगे। तो मेरी पूरी प्लेलिस्ट को देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। तो students, without wasting any time इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ जाता है introduction to Lambert Beer Law. Lambert Beer Law है क्या चीज़, ये किस बारे में हमें बताता है, इसको हम किस लिए यूज़ करते हैं, ये पढ़ते हैं। It is also known as Beer Lambert law. इसको हम लोग beer Lambert Law भी कहते हैं। 1852 के अंदर बियर ने इस लॉ को एक्सटेंड किया था और बाद में इसको नेम दे दिया था beer Lambert Law का। और ये करता क्या है, it is a law of spectroscopy. ये स्पेक्ट्रोस्कोपी का एक लॉ है that describe relation between the absorbance of light by a solution and the concentration of absorbing species. कि फॉर एग्जांपल अगर हम लोग किसी सोल्यूशन में से लाइट को पास कराते हैं तो वो कितनी लाइट अब्जॉर्ब हुई है उस सोल्यूशन के अंदर, और उसके अलावा उस सोल्यूशन की जो सल्यूट पार्टिकल्स हैं उन्होंने कितनी कंसंट्रेशन को अब्जॉर्ब किया है, इन दो चीज़ों के बारे में ये वाला लॉ डिस्क्राइब करता है। अब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट किसी भी सोल्यूशन के अंदर, और दूसरी बात क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ अब्जॉर्बिंग स्पीशी मतलब सल्यूट पार्टिकल्स के बारे में डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो के अंदर। स्टूडेंट्स, इसी लॉ को अब हम लोग समझते हैं इस सिंपल से Diagram से। यहाँ पे देखिए हमारे पास एक कवेट है, एक सैम्पल होल्डर है, उसमें हम लोगों ने एक सोल्यूशन लिया हुआ है। अब इस सोल्यूशन में से हम लोगों ने लाइट रे को पास कराया। फ़र्ज़ करें कि जो हमारे पास इंसिडेंट लाइट थी उसकी इंटेंसिटी I not थी, वो लाइट जब सोल्यूशन में से पास करेगी तो सोल्यूशन के अंदर जो सल्यूट पार्टिकल्स हैं वो कुछ लाइट को अब्जॉर्ब कर देंगे और बाकी को ट्रांसमिट कर देंगे, और बाकी जो ट्रांसमिटेड लाइट है उसको हम लोग आई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और ये जो सोल्यूशन की पाथ लेंथ है इसको हम लोग एल से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो Lambert Beer Law के मुताबिक कोई भी लाइट जो सोल्यूशन के ऊपर पड़ रही है और सोल्यूशन उस लाइट को कितना अब्जॉर्ब करता है ये डिपेंड करता है दो चीज़ों के ऊपर। पहली चीज़ ये है कि सोल्यूशन की लेंथ कितनी है, सोल्यूशन की लेंथ ज़्यादा होगी तो वो सोल्यूशन ज़्यादा लाइट को अब्जॉर्ब करेगा, और दूसरी चीज़ सोल्यूशन के अंदर जो पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं, जो उसके अंदर सल्यूट पार्टिकल्स हैं, उनकी कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड करता है। तो पहले हम लोग देख लेते हैं इस लॉ की statement. Lambert Beer Law states that The absorbance of a solution is directly proportional to the concentration of the absorbing species and the path length of light through the solution. कि किसी भी सोल्यूशन की जो अब्जॉर्बेंस है उसकी किसी लाइट के अब्जॉर्ब करने की जो एबिलिटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कंसनट्रेशन ऑफ अब्जॉर्बिंग स्पीशी के ऊपर, कि हमारे सोल्यूशन के अंदर कितने सोल्यूट पार्टिकल्स हैं उनके कंसनट्रेशन के ऊपर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और उसकी पाथ लेंथ के ऊपर। वही चीज़ें जो मैंने आप लोगों को Diagram में बताई थी कि अगर हम लोग लाइट फॉल कराते हैं सोल्यूशन के ऊपर तो हमारे सोल्यूशन के अंदर अब्जॉर्बिंग स्पीशी की कंसनट्रेशन जितनी ज़्यादा होगी और दूसरी चीज़ इस सोल्यूशन के पाथ लेंथ जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही ज़्यादा हमारे इंसिडेंट लाइट की अब्जॉर्बेंस होगी। मैथमेटिकल इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं A is equal to E B C। ये जो ई यहाँ पे है एप्सिलम, ये हमारे पास कांस्टेंट है, अब्जॉर्प्टिविटी कांस्टेंट है, ये हमारे पास अब्जॉर्प्शन ऑफ सोल्यूशन होती है। जो बी हमारे पास है ये पाथ लेंथ है और जो सी हमारे पास है ये हमारे पास सोल्यूट पार्टिकल्स की कंसंट्रेशन है और ए यहाँ पे अब्जॉर्बेंस है। तो यही बेसिक चीज़ Lambert Beer Law में हम लोग देखते हैं कि अपने किसी भी सोल्यूशन की अब्जॉर्बेंस को हम लोग देखते हैं और वो अब्जॉर्बेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हमारे सोल्यूशन के दरमियान जो प्रेजेंट सोल्यूट पार्टिकल्स हैं उनकी कंसंट्रेशन की और उसके अलावा सोल्यूशन की पाथ लेंथ के ऊपर। तो स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है कि इसका इंट्रोडक्शन आपको क्लियर हो गया होगा, लेकिन अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में किसी भी टाइम पूछ सकते हैं। और इसके बाद इसकी डेरिवेशन आ जाती है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, derivation of Lambert Beer law. उसके ऊपर हम लोग एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। अगर आपको वो डेरिवेशन समझनी है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगी, वरना हम लोग पहले बाकी के सब टॉपिक्स को कवर करेंगे क्योंकि आप लोगों के एग्जाम्स करीब हैं और आप लोगों के एग्जाम्स की अच्छी प्रिपरेशन करेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास आ जाता है applications of Lambert Beer law. इसकी Applications पढ़ते हैं। सबसे पहले हमारे पास है quantitative analysis. Lambert Beer law को यूज़ करते हुए हम लोग अपने अननोन कंपाउंड की क्वांटिटी को डिटरमाइन कर सकते हैं। किस तरह से कर सकते हैं, हम उसकी अब्जॉर्बेंस को मेजर करेंगे और जो फार्मूला हमें दिया हुआ है उस फार्मूले के मुताबिक हम उसकी अब्जॉर्बेंस वगैरह कैलकुलेट कर लेंगे। नेक्स्ट आता है qualitative analysis. Lambert Beer law को यूज़ करते हुए हम लोग किसी भी स्पेसिफिक सब्सटेंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसका यूनिक स्पेक्ट्रम वगैरह को स्टडी कर सकते हैं। उसके बाद आता है kinetic studies. Lambert Beer law को यूज़ करते हुए हम लोग काइनेटिक्स की स्टडी कर सकते हैं, अपना रेट ऑफ रिएक्शन फाइंड कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि हमारे जो कोई भी प्रोडक्ट है उसको बनते हुए कितनी ज़्यादा लाइट अब्जॉर्ब हुई है। उस अब्जॉर्ब लाइट के मेजरमेंट के बाद हम लोग काइनेटिक्स पता कर सकते हैं अपने किसी भी केमिकल रिएक्शन की। तो नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक आ जाता है limitations of Lambert Beer law. Students इसको पढ़ने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मुझे मेरे Instagram और Facebook पेज के ऊपर फॉलो कर लें और वहाँ पे आपको हर तरह के नोट्स मिल जाएंगे। और अगर किसी और टॉपिक के आपका नोट चाहिए हो तो मुझसे लास्ट में बताएं, इंशाल्लाह मैं उनको ज़रूर शेयर करूँगी। और उसके अलावा आपके सिक्स सेमेस्टर्स के पास पेपर्स मैंने सॉल्व कराए हुए हैं, उनकी प्लेलिस्ट भी दी गई है मेरे चैनल के ऊपर, तो आपने उनको भी जाके लाजमी देखना है, वो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए। अब हम लोग पढ़ लेते हैं limitations of Lambert Beer law.
सबसे पहले हमारे पास जो लिमिटेशन आती है वो है डेविएशन एट हाई कंसंट्रेशन, कि अगर हाई कंसंट्रेशन होगी हमारे किसी भी सोल्यूशन के अंदर सोल्यूट पार्टिकल्स की, तो जो Lambert Beer Law है वो डेविएट कर जाएगा। फ़र्ज़ करें हमारे पास एक सोल्यूशन था, हमने उसमें से लाइट को पास कराया, लाइट पास हुई, सोल्यूशन ने उसका कुछ अमाउंट अब्जॉर्ब किया, फिर ट्रांसमिटेड लाइट आई, उसको हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया और Lambert Beer Law जो है वो हम लोगों ने डिराइव कर लिया। लेकिन अगर हमारे पास क्या होता है कि ज़्यादा कंसनट्रेशन ऑफ सोल्यूट प्रेजेंट होगी हमारे सोल्यूशन के अंदर, तो Lambert Beer Law में क्या होगा, डेविएट कर जाएगा। क्यों? क्योंकि जो हम लाइट फॉल कराएंगे अपने सोल्यूशन के ऊपर वो ज़्यादा अमाउंट में अब्जॉर्ब हो जाएगी और हमारे पास रिजल्ट्स ख़राब हो जाएंगे। नेक्स्ट आता है scattering of light. Students, Lambert Beer Law के अंदर अगर लाइट स्कैटर कर जाए तो Lambert Beer Law के रिजल्ट्स जो हैं वो डेविएट कर जाते हैं। अब हम लोगों ने लाइट को फॉल कराया अपने सोल्यूशन के ऊपर, लेकिन अगर ऐसा होता है कि लाइट सोल्यूशन तक पहुंचती नहीं है या फिर सोल्यूशन तक पहुंचने से पहले ही वो इधर उधर स्कैटर कर जाती है, तो उससे क्या होगा, लाइट अब्जॉर्ब नहीं हो सकेगी सही तरह और हमारे Lambert Beer Law की डेविएशंस आ जाएंगी। नेक्स्ट आता है हमारे पास फ्लोरोसेंस एंड फॉस्फोरेसेंस। दो बहुत इंपॉर्टेंट ये लाइट के फिनोमिनाज हैं। अगर हमारे सैंपल के पार्टिकल्स के अंदर फ्लोरोसेंस या फॉस्फोरेसेंस में से कोई एक प्रॉपर्टी होगी तो भी जो हमारा Lambert Beer Law है वो डेविएट कर जाएगा। किस तरह से स्टूडेंट्स, फ्लोरोसेंस क्या होती है पहले ये देखते हैं। फ्लोरोसेंस का मतलब ये होता है कि हमारे सैंपल की एबिलिटी, अगर उसके ऊपर हम लाइट फॉल कराएं, वो उस लाइट को अब्जॉर्ब कर लेता है और उसके बाद वो उसको इमिट करता है। बिल्कुल फ्लोरोसेंस का फिनोमेना जिस तरह हमारी स्ट्रीट लाइट्स में यूज़ हुआ हुआ होता है, दिन के टाइम में वो क्या करती हैं, सोलर लाइट को अब्जॉर्ब कर लेती हैं और रात के टाइम में वो ग्लो करती हैं, जब उसको इमिट करती हैं तो वो ग्लो प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, ये एक टेम्परेरी सा फिनोमेना है। लेकिन फोटोफॉस्फोरेसेंस जो होता है ये भी सेम ही है, लेकिन ये लॉन्ग लिव्ड फिनोमेना होता है जिसमें कंटिन्यूसली बाद में एक्साइटेशन होती है फोटो इलेक्ट्रॉन्स की। तो अगर हमारा जो सैंपल है वो फ्लोरोसेंस या फोटो फ्लोरेसेंट होगा तो वो क्या करेगा, उस लाइट को अब्जॉर्ब कर लेगा और बाद में अपने अंदर स्टोर कर लेगा ताकि बाद में उसको इमिट कर सके। तो उस टाइम अब्जॉर्प्शन जो है या अब्जॉर्बेंस वगैरह है उसको हम सही तरह कैलकुलेट नहीं कर सकेंगे। तो ये भी बहुत बड़ी लिमिटेशन है Lambert Beer Law के अंदर। नेक्स्ट आती है non monochromatic light. Students, Lambert Beer Law सिर्फ तब अप्लाई होता है जब हमारे पास सिर्फ मोनोक्रोमेटिक लाइट हो, मतलब एक सिंगल वेवलेंथ की लाइट हो। अगर हमारे पास मल्टीपल वेवलेंथ की लाइट आ जाए या हमारे पास लाइट सोर्स ऐसा हो जो नॉन मोनोक्रोमेटिक हो, तो हमारे पास Lambert Beer Law की मेजरमेंट सही नहीं आएंगी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसकी last limitation, refractive index. Students, refracting index क्या होता है, जब लाइट ट्रैवल करती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर तो वो अपनी जो डायरेक्शन है उसको उससे थोड़ा बेंड हो जाती है, तो ये उसकी जो बेंडिंग है इसको ही हम लोग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। तो Lambert Beer Law की ये भी लिमिटेशन है कि अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ जाती है सोल्यूशन के अंदर तो उससे अब्जॉर्बेंस की मेजरमेंट सही नहीं हो सकेगी। क्योंकि स्टूडेंट्स अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फिनोमेना अकर कर जाता है हमारे सोल्यूशन के अंदर तो लाइट बेंड हो जाएगी, अपना पाथ चेंज कर लेगी और उसकी जो अब्जॉर्बेंस होगी उसकी वैल्यूज़ भी चेंज हो जाएंगी और इस तरह से हमारे पास डेविएशंस आ जाएंगी Lambert Beer Law के अंदर। तो स्टूडेंट्स आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताया करें। इसके अलावा आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट कीजिए, इंशाल्लाह मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगी। और इस प्लेलिस्ट के अंदर हम नेक्स्ट वीडियो पढ़ेंगे molecular energy levels and transitions in UV-Visible Spectroscopy. तो मेरी वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर करें, अपने क्लास फेलोज़ के साथ, ताकि उन सब बच्चों को भी इन वीडियो से फ़ायदा हासिल हो। अल्लाह हाफिज़ स्टूडेंट्स, बहुत जल्द मिलते हैं हम लोग एक नई वीडियो के साथ।